वेल फोक्स आज यह हमारा सिंप्ल हार्मोनिक मोशन का लेक्चर तीन है लेक्चर वन और लेक्चर टू में हम लोगों ने क्या पढ़ा था पहले तो थोड़ा सा उसको समराइज कर लेते हैं हमने देखा कि सिंप्ल हार्मोनिक मोशन में एक्चलरेशन जो है इस इक्वल टू माइनस ओमेगा स्कार एक्स यानि एक्चलरेशन जो है ना इट इस अल्वेज डारेक्टेड टोर्स ता मिड़ पॉइंट फिर हमने देखा कि एफ इस माइनस के एक्स एक्स हमारा डिस्प्लेस्मेंट है एफ हमारा फोर्स है और इस फोर्स को हमने क्या बोला था रेस्टोरिंग फोर्स इसके बाद लेक्शा टू में हम लोगों ने सिंप्ल हार्मोनिक मोशन की इक्वेशन ड्राइव करी थी जो की कुछ इस तरह थी x is equal to a sin omega t plus delta इसमें a क्या था यह amplitude और x क्या हमार डिस्प्लेस्मेंट है और यह periodic function था और वी क्या है वी हमारा ए ओमेगा कॉस ओमेगा टी प्लस टेल्टा तो यह चीजे हमने लेक्शर वन और लेक्शर टू में पड़ी थी लेक्शर टू में थोड़ा सा हम लोगों ने और पढ़ा था कि जो है यह टाइम पीरिड क्या होता है टाइम पीरिड जो है वह हमारा था टू पाइ बाइ ओमेगा टाइम पीरिड होता क्या है टाइम पीरिड इस टाइम टेकेन इन वन साइकल साइकल और यू कर से रिवलूशन अगर यह सर्कुलर मोशन है साइकल से हमारा मतलब क्या था हम लोगों ने देखा था कि सपोस्स आपका पार्टिकल यह मिट पॉइंट है और टू एंड फ्रो का मोशन कर रहा है तो यह हमारी एक्स्ट्रीम पोजीशन थी तो अगर हम मिट पॉइंट को और जिन मान के यहां से साइकल अगर मेजर करें तो साइकल क्या होगे यह टाइम टेकन from the for the particle going from this midpoint to this extreme point then coming back then again going to the extreme position on the left side and then coming back to mid midpoint so यह हमारा complete एक cycle होता है amplitude आपको पता है कि जो हमारी maximum displacement है from the midpoint यह हमारा amplitude था जिसको हम लोग ए बोड़ते हैं तो यह चीज़े अभी तक हम लोगों ने पड़े और हमने simple harmonic motion का equation भी drive किया था जिन लोगों ने हम मेरा lecture one lecture two नहीं देखा है वो फिर से करना चाहिए एक बार lecture one और lecture two पर जा सकते हैं देखकर clarify these things these are very important things बहुत ही basic चीज़े मैं आपको बढ़ा रहा हूं एक और बात मैं करना चाहूंगा कि आप लोग जो है हमारे इस channel को subscribe करें और आपको अगर कोई भी डाउट है या कुछ भी अगर आप personal हमाई से coaching लेना चाहते हैं तो हमें आप WhatsApp कर सकते हैं इस नंबर पर डबल नाइन थ्री ट्रिपल फाइव वन सिक्स वन सेड़ यह जो कुछ भी guidance आपको हमसे चाहिए यह बिलकुल free of cost होगी कोई आपको पैसे देने की जुवत नहीं है कोई कुछ नहीं है यह मेरा शौक है और इसको मैं YouTube चैनल के बाद हमसे आप लोगों के साथ share कर रहा है चलिए अब lecture 3 पे बढ़ते हैं हम लोगों ने time period देख लिया था time period जो है न यह होता है इसके बाद अब इस पे आती है frequency फ्रिक्वेंसी या एंड अंगुलर फ्रिक्वेंसी आखिर यह क्या है देखते हैं कि आखिर यह है क्या जब भी कोई periodic function की बात करेंगे हम लोग तो वहां पर यह सब parameters आने जरूरी है time period जो है इसको हमने कैसे define किया time taken in one cycle यानि for completing one cycle or one revolution whatever time is taken in second that is called time period and frequency is defined as number of cycles or revolutions per second यानि कि अगर देखा जाए तो time period और frequency दोनों एक दूसरे के जैसी प्रोकल है तो फ्रिक्वेंसी क्या होगा है हमारी फ्रिक्वेंसी को हम ऐसे डिनोट करते हैं new this is called new one by 10 इसका मतलब क्या हुआ यह हो गया omega by टूपाइ टूपाइ करेक्ट ओमेगा हम लोगों ने पहले भी देखा था ओमेगा क्या है इस्प्रिंग के केस में के बाइ एम तो हम इसको यह भी लिख सकते हैं वन बाइ टूपाइ रूट के बाइ एम और यह तो हो गया आपका फ्रिक्वेंसी और ओमेगा यहां पर क्या है इस इस कॉल्ड एंगुलर फिक्वेंसी अगुलर फ्रिक्वेंसी प्रिक्वेंसी की यूनिट जो है इसकी यूनिट जो है क्या होती है हर्ड्स हर्ड्स क्या है नंबर आफ साइकल्स और दंबर आफ रिवलूशन्स पर सेकेंड जिसको हम लोग हर्ड्स बहते हैं ठीक है और इसको हम डिनोट करते हैं एच जेट्स करेक्ट सो आपको यह क्लियर हो गया कि फिक्वेंसी क्या है और एंगुलर फिक्वेंसी इसमें क्या है अब बहुत ही इंपॉर्टन्ट चीज है उस पर आते हैं उसको बोलते हैं फेज फेज आकिर है क्या फेज जो है अगर हम टेक्निकल टर्मस में बोलें तो हमारी जो एक्वेशन थी वो क्या थी एक्स इस इकल टू ए साइन ओमेगा टी प्लस डेल्टा यह जो फेक्टर है इस इस कॉल्ड फेज अब आखिर फेज है क्या इसको हम बोलते हैं कि इस गिवस यू दा स्टेटस पार्टिकल इन सिंपल हार्मोनिक मोशन यानि कि यह देखो आप डबलू ओबेगा टी प्लस डेल्टा है टी इस वाट टाइम किसी भी टाइम पर यह आपको पार्टिकल की पोजीशन या इस्टेटस बता रहा है अब लेटा सी इसको थोड़ा सा और डिटेल में देखते हैं क्या कर यह है क्या हमारा सिंपल हर्मोनिक मोशन इस तरीके से था सपोज यह और यह आपका बिट पॉइंट है कि की पॉजिशन टी मीज टाइम सब्सक्राइब हम यहां पर टाइम माल लेते हैं ती इस इकल टू जी रो टी इस इकल टू जी रो का मतलब क्या हुआ इसका मतलब आपका यहां पर जो है जो फेज है बिसी के लिए यहां पर जीरो माल है फेज यहां पर इसको यह जीरो माल ले तो इसको मतलब यह क्या हुआ ओमेगा टी प्लस डेल्टा इस इकल टू जीरो इस इकल टू जीरो का मतलब क्या हुआ एक्स इस इकल टू ए साइन ओमेगा टी प्लस डेल्टा यह डिस्प्लेस्मेंट है बिट पॉइंट पे डिस्प्लेस्मेंट क्या है अगर हम इसको और जिन मानते हैं यहां ही सही हमारा साइकल स्टार्ट हो रहा है तो इसका मतलब यहां से डिस्प्लेस्मेंट हमारा जीरो है तो इसका मतलब इसका मतलब क्या हुआ कि पार्टिकल जो है अरिजिन पे पार्टिकल जो है इस क्रॉसिंग दा बिट पॉइंट अग्ड प्रोसीडिंग तुवर्ट्स प्लस डार्यक्शन गर्ट् उसी तरीके से सपोज हम यहां पे जो है यहां पे आपका जो डेल्टा था वहां पे आपका जीरो आ गया यह ओमेगा टी प्लस डेल्टा आपका हमने मिट पॉइंट पे इसको फेस को जीरो बाना थीक है सपोज यहां पे यह जो ओमेगा टी प्लस डेल्टा यह पाई बाई टू है देन एक्स क्या हो जाएगा एक्स विल बी इक्वल टू ए और वी बी इक्वल टू जीरो इसका मद्दब क्या हुआ कि यह जब इसका फेस जो है पाई बाई टू हो गया तो यह आपका एक्स्ट्रीम पोजिशन पर यहां पर पहुंच गया और इस एक्स्ट्रीम पोजिशन पर नैच्रली वी जो है न वह जीरो हो जाएगी और डिस्प्लेस्मेंट जो है न वह मैक्सिमम है और इस यह एम्प्लिटीवट इसको और थोड़ा सा देखें तो सपोज यह हमने एक्स एक्स पर यह आपका पार्टिकल जो है न टू एंट फो कर रहा है इस इस गूइंग लाइक दिस कर्रेक्ट यह आपका एक्स इस इकल टू जीरो है यहां पर यहां पर फाई क्या है बिसिकली जीरो है फाई हमारा क्या है फाई जो है ना डाट इस फेज इसको बोलते हैं फेज एंड इस इस इकल टू ओमेगा टी प्लस टेल्टा करेक्ट उसी तरीके से आपका जब फाई हमारा पाई बाई टू हुआ तो आपका पार्टिकल कहां पर है इस पोजिशन में पार्टिकल था अब आपका एक्स्ट्रीम पोजिशन में पार्टिकल आ गया और यहां पर फाई क्या होगा फाई वाई टू होगी पिर आपका पाई है तो नेचुरली साइन पाई क्या होता है आपका जीरो होता है यानि कि फिर यह पार्टिकल जो है ना आपका बिट पॉइंट पहांच गया है ठीक उसी तरीके से अगर फाई जो है पाई बाई टू से और इसको incomली करदें देपींस 3 पाई बाई टू है वह अग्स आपको देखोगे यह साइन थी पाई बाई बाई तो यह थो यानि कि आपका जो पिसिकली पार्टिकल है वो आपकी extreme position पर यहां आगया, again, पाई सपोस्थ आपका 2 पाई हो जाता है, फिर क्या होगा, यह 2 पाई again, sine 2 पाई is 0, इसका बदला x is equal to 0, इसका बदला आपका particle आपका, तो this is one complete cycle, तो यह आपका जब particle था, phase 0 से start हुआ, and 2 pi पे आके उसी point पे आगया, and this completes your one cycle, and अगर आप 5 की value, pi by 2, pi 3 pi by 2, 2 pi इस तरीके से रखेगे, तो basically, यहाँ पे यह आपको displacement, आप extreme position पे है, फिर bit point पे है, फिर extreme position पे है, bit point पे है, like that, यह displacement, आपको status, यानि कि status of the particle जो है, वो आपको, बिलता रहेगा, correct, now, यह जो phase है, basically, phase हमने, देखा है क्या, omega t, और यही phase जो है, अगर omega t, plus delta, plus 2 pi कर दें, तो इसमें कोई change नहीं होता है, क्योंकि, sin, sin theta, या sin, 2 pi, plus theta, is nothing but sin theta, correct, so 2 pi से, आप function को कहना चाहिए, आप enhance करके, उसको phase को enhance करो, तो आपके basically, यह जो functions हैं आपके, displacement के, यह displacement के, और velocity के, इन पे कोई फरक नहीं पड़ता है, तो इस सब periodic function, यानि कि 0 to 2 pi के बीच में, यह repeat होता रहता है, यह repeat होता रहता है, this is, that's why, it's a periodic function, periodic function, तो I hope, जो है, आपको phase का, थोड़ा सा, idea होगा के phase है क्या, इसको अगर हम, sign के उसमें देखें, sign कर्व में, तो, suppose यह आपका x है, यह आपका phi है, phi मतलब phase, x और phi के बीच में है, तो यह origin है, अगर यह हमारा bit point है, तो when phi is equal to 0, we have seen, x is 0, means, यह point मिल गया हमें, when phi is equal to pi by 2, तो हमने देखा कि x जो है था ना हमारा, a था, and this is your a, फिर phi हमारा, pi हुआ, फिर हमारा x 0 हो गया, फिर हमारा 3 pi by 2 हुआ, 5, तो हमने देखा, फिर आपका जो है, displacement जो है, negative displacement, minus a, क्योंकि sin 3 pi by 2 minus, and then, 2 pi पे, again इसका, तो अगर इसको हम प्लाट करें, तो यह कर्व जो है, इस तरीखे से, इस तरीखे से, and this will keep on like this, so this is your basically sine curve, this is called sine curve, velocity को जब हम देखें हैं अगर इसी चीज को तो velocity हमारी क्या होगे, यह हमारा V है, this is your phi यानि phase, और इसको हम प्लाट करें, 0, पाई बाई टू, पाई, and 3 पाई बाई टू, अब हमने देखा था कि जब displacement 0 है, midpoint पे तो velocity maximum थी, यानि कि यह आपकी velocity आजाएगी, and आपका, इस तरीखे से यह जो है आपका, और यह आगे ऐसे चलता रहेगा, और यह आगे ऐसे चलता रहेगा, करेक्ट, तो अगर आपको कोई भी पूछता है कि यह displacement और velocity में कितना phase difference है, तो you can always say from this figure, कि दोनों में पाई बाई टू का phase difference है, करेक्ट, तो यह है, यह थी हमारी phase की बात, phase हमारा basically यह था, phi is equal to omega t plus delta. Now, let us talk about phase constant. Phase constant क्या है, phase constant आपका क्या है, इस figure यह phase में आपका जो delta है, this is delta, this is basically phase constant. Now, if is constant आपका क्या है, it depends on, this depends on, twice of, twice of, t is equal to zero. Suppose, आपने midpoint पे, midpoint पे आपने जो है न, आपने t is equal to zero लिया हुआ है, करेक्ट, तो midpoint पे क्या होगा, bitpoint, bitpoint पे आपका t is equal to zero हो गया, करेक्ट, और, जो है, omega t, plus delta, sin, x हमारा, यह था, midpoint आपने t, t लिया हुआ है, और चुकि यह displacement midpoint पे हमारा zero है, at t is equal to zero, अगर आपने displacement zero बाना हुआ है, तो इसका मतलब क्या हुआ, कि bitpoint पे आपका delta भी जो है न, हो जीरो हो गया, तो अगर आप, simple harmonic equations, का जो t है, अगर bitpoint पे चूज करते हो, तो इसका मतलब, आपका this equation, reduces to, a sin omega t, correct, अगर आपने, suppose extreme position पे, यह extreme position है, इस पे अगर कहना चाहिए, t is equal to zero बानते हो, इसका मतलब क्या हुआ, कि आपका extreme position पे, t is equal to zero का मतलब क्या हुआ, कि आप, यहाँ पे x is equal to, जो है, वो आपका क्या होता है, a, तो इस case में क्या हो जाएगा, a will be equal to a t, sin, delta, because omega t आपका चला गया, क्योंकि t आपने zero माना हुआ है, तो इससे क्या हुआ, sin, delta is equal to one, और, this gives delta is equal to, pi by two, correct, अब, आपकी equation, क्या हो जाएगे, x is equal to, a, sin, omega t, plus pi by two, क्योंकि यहाँ delta आपका, pi by two आ गया है, अगर आप, extreme position पे, t is equal to zero, यानि कि आप, assume कर रहे हो, कि जो आपका particle है, जब वो extreme position पे है, तब आपने time जो है ना उसका, t is equal to zero, बना हुआ है, that particle is starting, from, extreme position, not from the midpoint, और यह क्या हो गया, यह हो जाएगा, a cos, तो, you see the difference, इस equation में, यह sign function है, और यह हो गया, cos function, and दोनों ही displacement है, इसका मतलब क्या हुआ, इस case में, आपके जो basically, जो हमने ऊपर curve बनाए है, now your x curve will be, अगर x, और phi इस तरह लेंगे, तो x, then x, your x will start from, like, like, like this, इस curve आप ठिक ठाक बना ले न, तो, this is an indicative curve, I am giving you, तो यह है आपका basically, जो delta जो है न, अखिर delta है क्या, delta को कैसे समझा जाए, phase क्या है, phase constant क्या है, यह दोनों ही बहुत ही important चीज़े है, और यह बहुत जरूरी है समझना, तभी आप इस equation को, अच्छी तरीके से, समझ पाओगे, आखिर simple harmonic motion के basic parameters, basic equation, यह जो equation है, how it behaves, तभी आप अच्छी तरीके से, इसको समझ पाओगे, तो I hope, यह दोनों ही चीज़े, clear हो गई होंगे, यह question है, जो कहना चाहिए, अभी तक जो हम लोगों ने, phase और phase constant और यह सब पढ़ा है, इसके based पे एक question है, और physics पे basically, question से कुछ चीज़े ज्यादा समझ में आती है, यह question जो है न, मैं पढ़ता हूँ, आप एक पर इसको देखिये, a particle executes simple harmonic motion, of amplitude a, along x-axis, at t is equal to 0, the position of the particle is at, x is equal to a by 2, and it moves along the positive x-direction, find the phase constant, यह delta, if the equation is written as this, इसमें phase constant हमें निकालना है, परिशे के लिए, correct, तो particle आपका है, यह suppose इसकी mid position है, यह इसकी extreme position है, तो हमारा t is equal to 0, जो है, extreme position पर naturally, displacement हमारा a होगा, but t is equal to 0, हमें यहां पर लिया है, और यहां पर displacement जो है, a by 2 है, हमारी equation दी हुई है, x is equal to a sin omega t plus delta, अब x यहां पर दिया हुआ है, a by 2, when t is equal to 0, इसका मतलब क्या हुआ, a by 2, x की जगे पर a by 2 रख दिया, is equal to a sin omega t, आपका 0 है, तो यह function आपका 0 हो जाएगा, तो यह केवल बचेगा, आपका delta है, correct, इसका मतलब क्या हुआ, sin delta is equal to 1 by 2, और delta क्या हो जाएगा आपका, 5 by 6, और 5 by 6, मतलब आप 5 by 6 रखो या 5 by 6 रखो, दोनों की value, 1 by 2 ही आते हैं, अब अभी आपका basically, 5 by 6 आपका phase constant है, या 5 by 6 phase constant है, इस equation से तो यह दोनों लग रहा है, कि यह delta की value, यह भी हो सकती है, यह या दूसरी भी हो सकती है, 5 by 6 भी हो सकती है, हमें यह verify करना है, कि whether 5 by 6 correct है, या 5 by 6 correct है, और वह हम कैसे करेंगे, हमें दूसरी चीज भी बता है, V क्या होता है हमारा, V होता है, A omega cos omega t plus delta, यह होता है, हमारा क्या दे रहा है, this is your V, this is your V, अब t is equal to 0 पे, V की equation क्या हो जाएगी, A omega cos delta, अब delta को देख लेते हैं, जब delta जो है न हमारा, 5 by 6 है, तो V क्या हो जाएगा, स्वरी यहां पे, cos delta, cos delta यह मलता, cos pi by 2, यह क्या होता है, cos pi by, sorry, इस value को अगर रखें, तो cos pi by 2, pi by 6 क्या होगा, root 3, by 2, and इस वाली value को अगर हम रखें, तो cos, 5 pi by 6, this is, this comes as minus root 3 by 2, अब इसमें अगर हम cos pi by 6 रखें, तो यह positive, V positive आ रहा है, और अगर हम 5 pi by 6 रखें, तो यह negative आ रहा है, लेकिन हमें question में क्या दिया हुआ है, कि T is equal to 0 पे, जो x है वो a by 2 है, ना कि minus a by 2, ठीक है, it is in the positive territory, positive x-axis direction में, इसका मतलब, हमारा जो है, answer जो है, वो इसको comply करेगा, इसका मतलब, देल्टा की वैलू, पाई बाई 6 होगी, ना कि 5, पाई बाई 6, so this is how, we have to see, कि what is the phase constant, so you don't have to simply stop, that delta is 5 by 6, or 5 by 5, 5 by 6, because it's a periodic function, sin and cos value, they all, changes करना चाहिए, because in one quadrant, in one quadrant, their sin is positive, cos is negative, like that, so these things you have to, you have to be very careful, while doing such type of, मैं यह question explain करने का, मेरा मतलब यही था, कि आपको जो है ना, phase, phase क्या है, phase constant क्या है, phase constant कैसे जो है ना, vary करता है, तो इस lecture में हमने क्या देखा, एक तो हमने frequency, और angular frequency के बारे में पढ़ा, बहुत easy था, हाँ, लेकिन जो most important thing, इस periodic function में, जो भी हमने equations drive करी, वो उसमें important क्या था, कि phase क्या होता है, phase gives you the status of the particle in simple harmonic motion, and what is delta, delta हम सुरू से assume करते आ रहे हैं, आ रहे हैं, लेकिन इस lecture में आपको clarify हुआ होता, कि आखिर delta है क्या, तो इस question करने के बाद, और इस explanation के बाद, पेरे ख्याल से आपको phase और phase constant क्या होता है, यह समझ में आ गया होगा, कोई भी डाउट हो, तो मैंने आपको पहले शुरू में आपको अपना नंबर दे दिया है, आप मेरे को WhatsApp कर सकते हो, मेरे से कोई भी physics का chapter है, किसी भी तरह की help है, आप मेरे को ping करो, हम video lessons के थूँ आपको जो है न, चीज़ों को clarify करेंगे, और यह service मैंने आपको बताया, कि totally free of cost है, but most important thing, मेरा चैनल subscribe करो, so that मेरा motivation, आप लोगों को पढ़ाने का बढ़ा रहे हैं, आगे आदे वाली चीज़े, बहुत ही basic हैं, जिसे हम जैसे simple pendulum हो गया, या आपका universal pendulum क्या होता है, physical pendulum क्या होता है, torsional करना चाहिए, rotation क्या होता है, simple harmonic motion, उसमें कैसे determine करते हैं, कैसे आप करोगे, तो आगे आने वाले lecture, lecture four, five में इस तरह की चीज़े हम, लेके आएंगे, बेंश मेरे को लगता है, दो-तिन lectures में, आगे ये chapter पूरा complete होगा, तो, हमारे साथ बने रही है, और simple harmonic motion के basics जो है ना, मैं आपको पूरी तरीके से clarify करूँ, तो आज का lecture में यही सवाप्त करता हूं, कल फिर जो है ना, lecture four के साथ, हम फिर मिलेंगे है, thank you.